Hello दोस्तों, गुड मॉर्निंग, नमस्ते। आप सब कैसे हैं? आशा करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे, मज़े में होंगे। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे न्यू ब्लॉग में। तो रोज़ की तरह आज भी सुबह सुबह हमारे ब्लॉग की शुरुआत हो गई है। तो सुबह के लमसम सात बजे का टाइम है। तो चाय नाश्ता सभी का हो चुका है। आरोही चली गई हैं स्कूल। उसके बाद में हम आ गए हैं छत पर। तो यहाँ पर कर दिया है झाड़ू पोंछा। तो झाड़ू पूरे में लगा दिया है और जो राख थी चूल्हे में वो भी कर दी है बरोसी में। और अब कर देते हैं यहाँ Chulhe ki putai. तो आज काफ़ी टाइम हो गया है, धूप भी निकल आई है। तो आज खाना नहीं यहाँ पर बनाएंगे, खाना हमारा गैस पर ही बनेगा। तो आज हम कहीं जाने वाले भी हैं, वो भी आप सभी को बताएंगे। तो कल शाम से ही हम तैयारी में लगे हुए हैं। तो कल भी आप सभी को मैंने बताया था, कल के ब्लॉग में बताया था कि कहीं हम जाने वाले हैं, तो उसी की तैयारी में लगे हुए हैं। तो कहीं जाने वाले भी हैं और है ना कि जो हमारे यहाँ आरब है उसका मुँह बौर भी है, तो उसकी तैयारी में भी लगे हैं। तो दोनों की तैयारी में लगे हुए हैं। तो यहाँ पर कर दी है Chulhe ki putai. और कल शाम को ही मैंने थोड़ी बहुत तैयारी कर ली है जाने की। तो है ना कि मेहंदी रख ली है हाथ में। तो ऊपर की साइड में ही सिर्फ एक ही फूल बनाया है, एक इस हाथ में बना लिया है और एक उस वाले हाथ में। और रंग भी एक पैरों में कल शाम को ही मैंने लगा लिया है और इसको पक्का भी कर लिया है। तो बहुत ही अच्छे से रच गई है हमारी महावर भी। और कुछ इस तरीके की मैंने डिज़ाइन बनाई है, तो आप सभी को मैंने कहा कि चलो दिखा देते हैं। तो बहुत ही अच्छे से रच गई है डिज़ाइन भी, पैरों की भी, और जो है ना कि मेहंदी भी अच्छे से रच गई है। तो कल शाम को ही ये सारी तैयारियां मैंने कर ली थी, क्योंकि सुबह के टाइम फिर इतना टाइम नहीं मिल पाता है और घर के भी सारे काम हो जाते हैं। तो वहाँ पर मैंने झाड़ू पोंछा छत पर कर दिया है, झाड़ू वाड़ू लगा दिया है और खाना भी बन रहा है। और एक तरफ जो है ना कि जो हमारे काम है छोटे मोटे उनको भी करते जा रहे हैं। तो यहाँ के भी बिस्तर इस्तर मैंने हटाकर रख दिए हैं और यहाँ पर लगा देते हैं झाड़ू। तो कल मैंने यहाँ पर लिपाई भी की थी, तो सिर्फ गोबर से ही लिपाई की है, तो इसी वजह से जो है ना कि पता नहीं चल रही है इतने अच्छे से। और जब इसमें गेरू पड़ जाता है कलर वाला तो कुछ अच्छे से लिपाई पता चलती है। तो यहाँ पर कल मैंने लिपाई भी की है, तो बिल्कुल भी धूल जो है ना कि धूल मिट्टी नहीं उड़ रही है। जब भी लिपाई पुताई हो जाती है तो धूल मिट्टी फिर नहीं उड़ती है। तो अंदर मैंने टीन में झाड़ू लगा दिया है। उसके बाद में आ गए हैं इधर बाहर साइड में। तो यहाँ पर आज पापा ने जो है ना कि लकड़ी थोड़ी सी चीरी हुई है कुल्हाड़ी से, तो वही इनको भी रख देते हैं धूप में, तो धूप लग जाएगी तो अच्छे से ये सूख जाएंगी। थोड़ी सी गीली ही है क्योंकि ये यहीं पर जो जहाँ पर हमारी भैंस बंधती है वहीं पर ये सारी लकड़ियाँ पड़ी हुई थी, तो वहीं पर से पापा ने इनको चीर दिया है। तो जलाने के काम आ जाएंगी, क्योंकि लकड़ी जो है ना कि भीग गई है हमारी, इन दिनों में बारिश हुई है तो भीग गई है, तो लकड़ी बिल्कुल भी जलाने के लिए नहीं है। तो इसी वजह से थोड़ी बहुत दिक्कत हो रही है तो खाना ज़्यादातर चूल्हे पर नहीं बन रहा है और थोड़ी बहुत जो है ना कि आँख की वजह से भी दिक्कत हो रही है। तो इन दिनों में चूल्हा बहुत ही कम जल रहा है। कल मैंने खाना बनाया था चूल्हे पर, वो भी सुबह के टाइम ही बनाया था। उसके बाद में खाना छत पर नहीं बनाया था, ना तो शाम को बनाया है और ना ही आज बनाएंगे। तो आज भी गैस पर ही सारा खाना बना लेंगे। और इधर आज मैंने बिस्तर भी सूखने के लिए डाल दिए हैं और थोड़े बहुत जो भी कपड़े थे वो भी डाल दिए हैं। तो थोड़ी बहुत धूप लग जाएगी तो सूख जाएंगे। और बिस्तर इसलिए सूखने के लिए डाले हैं क्योंकि कल आरोही ने पानी फैला दिया है बिस्तर पर, तो दो बिस्तर हमारे पूरी तरह से भीग गए हैं। तो अभी धुलेंगे नहीं क्योंकि अभी जल्दी से ही धुले थे, तो मैंने कहा चलो सूखने के लिए डाल देते हैं, थोड़ी बहुत धूप लग जाएगी। और वहाँ पीछे भी मैंने झाड़ू वाड़ू लगा दिया है क्योंकि पापा ने लकड़ी चीरी थी तो इधर उधर मिट्टी थोड़ी सी फूट गई थी। और वैसे भी इन दिनों में लिपाई पुताई तो होती नहीं है, बस झाड़ू ही लगाना होता है, तो वहाँ पर झाड़ू वाड़ू लगा दिया है, साफ़ सफाई कर दी है। उसके बाद में आ गए हैं इधर घर पर। तो हमारा खाना बन चुका है, सभी लोग खाना खा भी चुके हैं और अपने अपने काम में लग गए हैं। तो यहाँ पर भी झाड़ू लगा देते हैं और बर्तन वर्तन थोड़े बहुत पड़े हैं तो वो भी धुल कर रख देते हैं। तो इधर मैंने बर्तन भी धुल कर रख दिए हैं और यहाँ पर अब लगा देते हैं पोछा और फिर बस हम तैयारी में लग जाएंगे। तो हम जाएंगे और हमारी ननद जी भी जाएंगी और आरोही आरोही के पापा, तो हम जाएंगे अपनी छोटी बहन के यहाँ जो कि उसके बेटे का है जन्मदिन, तो वहीं पर जाएंगे, जन्मदिन है आज। तो यहाँ पर पहले जो भी हमारे काम हैं उनको पहले ख़त्म कर लेते हैं क्योंकि काम भी हो जाते हैं। तो हम और हमारी ननद जी ने और देवरानी जी ने सभी लोगों ने मिलकर जल्दी जल्दी से काम कर लिए हैं। तो बस अब काम तो सारे हो चुके हैं, बस तैयारी में ही अब लगेंगे। तो थोड़ी बहुत तो तैयारी कर ली है शाम से ही, लेकिन जो भी तैयारी अब रह गई है उसको भी कर लेते हैं। और वैसे रुकने का कोई प्लान नहीं है, बस रात भर ही रुकेंगे, सुबह हम लोग फिर से चले आएंगे घर। तो यहाँ पर पोछा ओछा लगा देते हैं। और आज है ना कि जो हमारे पैरों में महावर लगी है तो पैर हमारे बहुत ही सुंदर लग रहे हैं, एकदम से चमक रहे हैं कि महावर ही पता चल रही है, एकदम से फूल जैसे मैंने बनाए हैं तो अच्छी लग रही है। और वैसे भी हमारी दीदियाँ, बहुत सारी दीदियाँ हमारी जो ऐसी हैं बोलती भी हैं कि आप पैरों में महावर लगा लिया करो, ऐसे पैर अच्छे नहीं लगते हैं, सूने सूने से लगते हैं। तो सही कहा दीदी, क्योंकि हम लोग है ना कि गांव में रहें या फिर शहर में रहें, जो हमारे पैर हैं थोड़ा सा रंग अगर लगा होता है तो दिखने में अच्छे लगते हैं। और इधर जो है हमने तैयारी कर ली है, कपड़े वपड़े सारे निकाल कर रख लिए हैं बाहर। तो बस वहाँ जो भी काम थे खाने पीने के, झाड़ू पोछे के, वो सारे हो चुके हैं। उसके बाद में तुरंत से लग गए हैं तैयारी में। तो कपड़े मैंने इतने सारे निकाले हैं, आरोही के पापा के भी दो तीन शर्ट निकाल लिए हैं क्योंकि जब भी वो दुकान से आएंगे तो जो उनको पहनना होगा वो पहन लेंगे और बाकी के जो हैं यहीं पर रख देंगे। तो हमने निकाल तो लिए हैं बकस से क्योंकि दोबारा दोबारा से हम बकस नहीं खोलेंगे। और इधर हम तैयारी करने लगे हैं, लग गए हैं, चूड़ी उड़ी पहनने लगे हैं। तो चूड़ी पहन लेते हैं। और यही जो हरे कलर की एक साड़ी है हमारे पास जो कि सितारे वाली, वही वाली साड़ी हम पहनेंगे तो हरे कलर की ही चूड़ी पहनेंगे। और वैसे भी सावन के महीने में सभी लोग हरे कलर की चीज़ें ज़्यादा पहनते हैं, तो आज मैंने कहा कि हम भी चलो हरे कलर की ही साड़ी पहनेंगे। और हमारी ननद जी भी हरे कलर का ही सूट पहनेंगी, जो कि नायरा सूट उसको बोला जाता है, वही वाला पहनेंगी। और इधर हम तैयार हो गए हैं, साड़ी वाड़ी मैंने पहन ली है और आरोही को भी मैंने तैयार कर दिया है, क्योंकि आरोही को तो पहले शुरू में ही तैयार करना होता है, तो आरोही को काफ़ी टाइम हो गया है हमको तैयार किए हुए। और आरोही के पापा भी आ गए हैं, तो इधर जो है ना कि आरोही के पापा को ये वाला शर्ट पहनना था, नीला वाला, तो वही बाहर निकाल लिया है और प्रेस भी लगा ली है। तो उन वाले कपड़ों में भी मैंने प्रेस लगाई थी, लेकिन वो वाले नहीं इन्होंने पहने हैं, तो ये वाला इनको पसंद आया, ये वाला पहना है। और आरोही नेकलेस भी पहन लिए हैं। और जो है ना कि ये वाला जो सूट आया था हमारी देवरानी जी के मायके से, तो वही वाला पहना है आरोही ने, वही वाले कपड़े पहने हैं। और इधर हमारी ननद जी भी तैयार हो गई हैं, तो हम और हमारी ननद जी ने सेम कलर का ही पहना है। तो अब हम लोग चलेंगे। और इधर हमारी देवरानी जी खड़ी हैं, बुआ खड़ी हैं, तो सभी लोग खड़े हुए हैं, भेजने के लिए जा रहे हैं। और फिर हम लोग आ गए थे यहाँ पर अपनी जो है ना कि बहन के यहाँ, जो कि हमारी ये छोटी वाली बहन है। तो यहाँ पर बर्थडे की तैयारी चल रही है। तो काफ़ी टाइम हो गया था यहाँ पर आए हुए, लेकिन यहाँ का कोई भी ब्लॉग मैंने शूट नहीं किया था, क्योंकि बहुत से लोगों को होता है ना कि पसंद नहीं होता है, तो इसी वजह से मैंने ब्लॉग नहीं शूट किया है। और वैसे भी किसी के घर का ऐसे ब्लॉग शूट करना अच्छा भी नहीं लगता है, कोई कुछ बोलने लगे तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। तो यहाँ पर हमारी बहन जो है ना कि पूजा कर रही है, पहले जन्मदिन मनाने, केक कट करने से पहले हम लोग पूजा करते हैं, तो वही पूजा कर रही है। तो अपनी बहन का तो मैंने ले लिया है थोड़ा बहुत, जो भी पूजा पाठ कर रही है, और बाकी के किसी लोगों का भी नहीं लिया है। तो हमारी बड़ी बहन भी आई है और हम भी आए हैं, तो दोनों तीनों बहनें इकट्ठा हो गई हैं। पहली बार हम लोग तीनों लोग इकट्ठा हुए हैं एक साथ में, और वो भी बहुत ही मुश्किलों से हम आए हैं। वैसे आरोही के पापा तो मना कर रहे थे, मुश्किल था आना, लेकिन फिर भी मैंने कहा कि चलो चलते हैं, क्योंकि अच्छा भी लगेगा, थोड़ा सा टहल भी आएंगे, मन भी अच्छा होता है। और मेरी बहन ने भी कई बार फ़ोन भी किया था, तो फिर हमने कहा कि चलो चलते हैं। और इधर जो है ना कि सारी तैयारियां हो गई हैं। तो इधर जो है ना कि मेरी बहन का जो बेटा है वो बैठा हुआ है केक कट करने के लिए। और आरोही यहाँ पर बहुत ज़्यादा डर रही थी, क्योंकि आरोही को जो है ना कि ये जो ऊपर साइड में इसको अनार बोलते हैं या भाई कुछ भी बोलते हैं, ये जो फुंजरिया निकालता है, ये वा, इस वाली चीज़ से आरोही बहुत ज़्यादा डर रही थी। तो इसी वजह से आरोही बिल्कुल अलग खड़ी हुई थी जो है ना कि मेरी ननद जी के पास में, तो वहीं पर अपनी बुआ के पास में खड़ी थी, तो बहुत ज़्यादा डर रही थी। तो अभी केक कट होगी तो काफ़ी अच्छा लग रहा था। जब भी हम कहीं पर जाते हैं एक साथ में इकट्ठा होते हैं तो बहुत ही अच्छा लगता है। और हमारा जो है ना कि भाई भी आया है, छोटा वाला मायके से भाई भी आया है, तो वो भी आप सभी को दिखाएंगे। तो जो हम लोग हैं कि उनके सभी लोगों का आ, मतलब सूट किया था, लेकिन जो और ये हमारे जो है ना कि बहनोई जी बैठे हुए हैं, केक कटवा रहे थे। और इधर केक कट हो गई है और यहाँ पर करने लगे हैं सभी लोग रुचना।
तो हम भी यहाँ पर खिला दिए थे और कपड़े वपड़े मैंने नहीं ले पाए थे। वैसे तो कपड़े लेने वाले थे, लेकिन फिर कपड़े नहीं ले पाए थे, थोड़ी सी देरी हो गई थी तो दुकान पर नहीं जा पाए थे, तो बस पैसे ही मैंने दे दिए हैं। और अब आएंगी हमारी ये है बड़ी वाली बहन और ये है छोटा वाला भाई। तो छोटा वाला भाई लेकर आया है गिफ्ट, तो लल्ला के लिए लेकर आया है, एक छोटा सा खिलौना लेकर आया है जो कि गिफ्ट के रूप में पैक करवा कर लाया है। और आरोही अब खड़ी हुई हैं यहाँ पर, क्योंकि आरोही को बर्थडे देखना बहुत ही अच्छा लगता है। और काफ़ी गर्मी हो रही है, क्योंकि गर्मी में बच्चे बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं, तो गर्मी की वजह से ये रो भी रहा था, बहुत ज़्यादा रो रहा था। तो जल्दी जल्दी बस जैसे तैसे करवा दिया था, लेकिन जब तक छोटे बच्चे रहते हैं तब तक कुछ सही से नहीं हो पाता है, तो बहुत जल्दी जल्दी से ही सभी चीज़ें करवाई थी। और इधर आरोही बैठी हुई हैं, इधर आप सभी से हम मिले हैं सुबह के टाइम। तो यहाँ पर कमरे में बैठी हुई हैं आरोही। आरोही सभी चीज़ें देखकर बहुत ज़्यादा खुश हो रही हैं। यहाँ पर सिंगारदानी रखी हुई है, फ्रिज भी यहाँ पर है और कूलर तो वैसे हमारे यहाँ है, लेकिन फ्रिज की आरोही को बहुत ज़्यादा शौक़ है, तो आरोही फ्रिज देखकर बहुत ज़्यादा खुश हो रही थी। तो हम लोगों को वैसे फ्रिज नहीं मिली है, हम दो बहनों को, जो बड़ी वाली और हम, और जो छोटी वाली बहन है उसको तो मम्मी ने फ्रिज दे दिया है, तो वो फ्रिज उनके यहाँ चल रहा है, तो उसी को देखकर आरोही बहुत ज़्यादा खुश हो रही थी। और उसके बाद में फिर हम लोग चले आए थे सुबह के टाइम घर पर, लमसम दस बजे के टाइम हम लोग घर के लिए निकल पड़े थे। तो इधर घर आते ही हम लोगों को खुशखबरी भी मिल गई थी। तो ये तो खुशखबरी हम लोगों को रात को ही मिल गई थी, क्योंकि रात में ही बुआ ने फ़ोन कर दिया था, रात के साढ़े बारह बजे ही खुशखबरी हो गई थी। तो यहाँ पर हमारी जो भैंस है उसने बच्चा दे दिया है, तो डिलीवरी हो गई है भैंस की। तो ये है जो है ना कि पड़ रहा है, पड़िया नहीं है। वैसे सहारा सभी लोग देख रहे थे कि पड़िया है, क्योंकि कई बार हो चुका है तब से पड़रा ही आ रहे हैं हमारे घर। तो कोई बात नहीं, जो भी आया है वो अच्छा है, सबके लिए अच्छा है। तो बहुत ज़्यादा सभी को खुशी हो रही है कि अब दूध हो गया है हमारे घर में। और इधर जो है ना कि शाम जब सुबह के टाइम भैंस लगी थी तो वही वाली बुआ ने गिजरी बनाकर रखी थी। तो गिजरी कुछ ऐसी वाली बनी थी, पहले दाव पहली बार में जो है ना कि बिल्कुल सूखी सूखी सी गिजरी बनती है, तो वही वाली बुआ ने बनाई थी। तो खाने में तो बहुत ज़्यादा टेस्टी लग रही थी, तो हम लोगों ने भी खाई थी, अच्छी लग रही थी। और इधर आप सभी से हम मिले हैं शाम के टाइम में, तो यहाँ पर बुआ लगा लगाने आई है भैंस को। तो शाम के टाइम भी दूध भैंस देगी, तो शाम के टाइम भी जो है ना कि गिजरी ही बनेगी, लेकिन वैसी वाली नहीं बनेगी, बिल्कुल सूखी नहीं बनेगी, अब की बार थोड़ी सी गीली गीली बनेगी, तो वो भी आप सभी को दिखाएंगे। तो यहाँ पर भैंस का बच्चा जो है ना कि दूध पी रहा है, बहुत ही धीरे धीरे से पी रहा है, क्योंकि अभी इसको इतना पता नहीं है कि कहाँ पर हम पिए जाके दूध तब हमको मिलेगा। तो बुआ ने एक बार पकड़ा दिया था, फिर भी है ना कि बहुत मुश्किलों से दूध को ढूंढ पाया था इसके भैंस के बच्चे ने। तो यहाँ पर बुआ भैंस को लगाने लगी हैं और कमंडल भी लेकर आए हैं तो देखते हैं कितना दूध देती है, लेकिन भैंस ने दूध बहुत ही थोड़ा सा ही दिया था, एक ही लोटा दूध दिया था। तो एक लोटे में आप सभी समझ सकते हैं एक लीटर भी दूध नहीं आता है, क्योंकि भैंस अभी बहुत ही कम दूध दे रही है। जब खाए पिएगी तभी दूध बढ़ाएगी, तो अभी तो बहुत ही कम दूध दिया है भैंस ने, तो इतना ही बुआ ने निकाला है और थोड़ा बहुत जो है ना कि पड़रा के लिए भी रखेंगी, जो कि भैंस का बच्चा है उसको भी पिलाएंगी, नहीं तो वो भूख के लिए, भूख के, भूख की वजह से चिल्लाएगा रात में, तो उसको है ना कि अफर कर पिलाएंगे कि उसका पेट भर जाए। तो छोड़ दिया है दूध, दूध और माकी का, तो थोड़ा सा ही दूध इतना निकाल लिया है बुआ ने, एक लोटा। और वैसे तो भैंस हमारी काफ़ी दूध देती है, लमसम दो ढाई लीटर हो जाता है, लेकिन अभी नहीं दे रही है, अभी थोड़ा थोड़ा ही दूध देगी। और जो है ना कि जो उसका बच्चा है उसको ज़्यादा पिलाया जाएगा कि वो अच्छे से अफर जाए, उसका पेट भर जाए। और इधर हमारी देवरानी जी लगी हैं खाना बनाने में, तो इन दिनों में देवरानी जी लग जाती हैं खाना बनाने में, तो बहुत ही खुशी होती है हम लोगों को भी देखकर। और इधर फिर हम बनाने लगे हैं यहाँ पर दूध, तो मैंने कहा दूध को गर्म कर लेते हैं, नहीं तो ये दूध रखा रहेगा, फिर सभी लोग कहीं भूल जाएंगे तो शाम के टाइम ही खा लेंगे। और वैसे सुबह तक ये ख़राब भी हो जाएगा, तो यहाँ पर दूध को उबलने के लिए रख दिया है। और आज भी गिजरी ही बनेगी, थोड़ी सी गीली गीली सी बनेगी, थोड़ी बहुत ही इसमें जो है ना कि फटे जैसी लग रही हैं, तो इसको हमारे यहाँ फटा भी बोला जाता है। जब तक ये ऐसी ऐसा वाला दूध बनता है तब तक इसको फटा बोला जाता है। तो ये खाने में बहुत ही अच्छा लगता है, हमें तो बहुत ही अच्छा लगता है, लेकिन आरोही के पापा को इतना ज़्यादा पसंद नहीं आता है, हमें बहुत ज़्यादा पसंद है और आरोही भी नहीं खाती है इसको। तो कई लोग हैं घर में जो कि नहीं खाते हैं, लेकिन हम, बुआ, पापा और हमारे देवरानी, इन लोगों को ज़्यादा पसंद है, तो हम लोग तो बहुत ही मन से खाते हैं। तो बना लेते हैं, फिर खाएंगे। और खाना भी एक तरफ हमारा तैयार हो रहा है। तो खाने में आज हम बना रहे हैं पत्ता मूली के, तो वही उबलने के लिए देवरानी जी ने रखे हैं कुकर में, तो उबल जाएं। फिर उसके बाद में रोटियां भी सेकनी है, तो रोटियां सेकेंगे और दूध भी हमारा एक तरफ बन जाएगा। और इधर हमारे पड़े हुए हैं कपड़े, तो आते ही हमने कपड़े भी धुले थे, बहुत सारे कपड़े हो गए थे, तो मैंने कहा थोड़े बहुत धुल कर डाल देते हैं। और कल भी हम लोगों को जाना है, क्योंकि कल है अरब का मोबर, तो वहाँ पर भी जाना है, तो थोड़े बहुत जो भी काम है वो आज ही ख़त्म कर लेते हैं। तो कपड़े तो सूख गए, बस थोड़े बहुत गीले रह गए हैं, तो यहीं पर फैला देते हैं और सुबह के टाइम हम इनको घड़ी करके रख देंगे। तो इतने ढेर सारे कपड़े भी हो गए हैं, कहीं पर भी जाओ तो कपड़े वपड़े तो हो ही जाते हैं, तो बहुत सारे कपड़े हो गए हैं, तो यहाँ पर अच्छे से फैला देते हैं। और आज का ब्लॉग दोस्तों बस यहीं तक। आज का ब्लॉग हमारा कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना। और जो भी हमारे भैया दीदी हमारे चैनल पर न्यू आते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लिया करें। कल फिर मिलेंगे एक न्यू ब्लॉग के साथ में, तब तक के लिए आप सभी दोस्तों को नमस्ते।